ब्लॉग बॉस्टर मुवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें एमे स्टुडियोज और बेल एक उन दबाई पानूस बनके जिसकी हिपाज़त हवा करें वो शम्म क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करें जिसे रोशन खिए जिसे रोशन वाइब करें रोशन से में वो शम्म में जिसे रोशन खुदा करें हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ दुआ को हुआ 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 टुप से अखब एंग कर दो हुआ हुआ गैनाराम, आओ गाराम क्या बात है मुदरेम जी मैं अब बात हों कह वकत नहीं कह भात दागियाan जै मे rodz felt old girl मुझे एक महिन माई डे दिजी मैं पाईपाई चुका दूंगा गंगाराम आज तुमारे हाथ 2 जोडने का कोई आसर नहीं आए निदिया तो सामान उठागे मार बैंक दूगा। दया करो मुरीम जी, मैं लंगरा आत्मी कहा होगा? अची जहनने में जाओ, मुझे क्या करना है से? चलो जी सामान उठागे बादा हो इनka अंधेर नग्री है क्या? चाहे जिसके घर में घुजके सामान निकाल के फेक दो कि यान्या है मुनिम जी मैं गंगाराम का पडोसी हूँ और कान खोल कर सुन लो कि मैं अपने पडोस में ये जुल्म यान्या नहीं होने दूंगा तुम किसी अपाहे जो बेसारा को इस तरह बेज़त करके घर से नहीं निकाल सकोगे तक केदार ना देखो मैं तुमसे काहिए कि अगर हमें गंगाराम के खिलाव कारवाई करनी है तो कानूनी कारवाई करनी चाहिए आप चलिए में साथ छोटे सरकार आप इन लोगों को नहीं हम इनको जानते हैं अगर मगर कुछ नहीं आप चलिए चलिए ना हुपं बैठ्य गाड़ी मैं J. बहुत बहुत धन्य वाउक के दार बाबू, आज आप ने मेरी इुजब बचा ली के निए आप फुरीब के पॉस पॉचाने को हो क्यई गह गारहु पिगल गया रहे जौाला मुखी पिगल गया उस देहाती अलड जवामुकी ज्वाला से ज्वाला मुकी पानी हो गया उसका नाम क्या है रहे सरला छोटी सरकार सरला ले आओं मैं कली धरमपूर जा रहा हम लड़का देखने वो भगवान ने चाहा तो बहुत जल तेरे हाथ पीले करके तुझे तेरे घर रवाना करतूँगा अरे बेड़ विक्रम एकाम कर वो मेरे कुर्ते में कागज की पुडिया है जर वो लिया ना यह लो बाबा ला बिटी ले बिटी समाल के रख इसको यह क्या है बाबा beta यह यह लक्षमी है बेटा यह वो शक्ती है जिससे सारी दुनिया चलती है और अकर यह न हो तो दुनिया के हर चीज अपनी जगह पर लुग जाए यह किसके लिए बाबा है तुमारे लिए बेटी यह तुभारी मा की निशानी है वो अक्सर कहा करती थी कि जब मेरी बेटी बहु बनकर किसी घर में जाएगी तो यह लक्षमी उसके गले में पहला कि भेजना तो क्या हुआ बाबा तुम्हारी बस उस मोर तक जाएगी और में घर पहुंच जाओंगी अच्छा बेटी बोल तेरे लिए शहर से क्या लाओं हरे लाल कांच की चूड़ियां बोल अच्छा बेटी मैं चलता हूं का सुबह तक घर लोट ओगे न बाबा तू जा कि यह क्या हो रहा है मुनीम जी छोड़िया मेरा रास्ता अवी रस्ता के तेरे बाप का दर्बच्चा है चो छोड़ दू है बस्ती में तो बड़ा जोड दिखा दीती यहां दिखावे तो जानू हर्जो मेरे सामने से परना मैं चिलाओंगी चिला बेरी कोयल मैं चिला भागे मेरी ही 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 चोड़ दो मुझी चोटे सरकार कहां से आगए मुनेम जी जी शर मानी चाहिए तुम्हें रास्ता चलते गाउं की लड़कों को छेड़ते हो तुम भूलोगे चोटे सरकार माफ कर दीजिए बखवास बंद करो मैं बड़े भाई सबसे कहकर आज ही तुम्हें काम सेलग करवा मुझी चोटे सरकार गल्ती हो गए माफ कर दीजिए तफ़ा हो जाओ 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 जी शरला ठीक हो ना ची चोटे चोटा चलो मैं तुम्हें घर छोड़ाता हूं यह यह आप जंडल की तरफ कहां जा रहे हैं क्यों डर लगता है हमसे जी मुझे देर हो रही है मेरे भाई अकेले हैं घर पे हमारे अकेलेपन का बिल्कुल खैल नहीं ऐसी बाते ना कीजिए छोटे सरकार सरकार तो हम औरो के लिए हैं इस वक्त तुम हमारी सरकार हो जब से तुम चली जाओगी तो जान चली जाएगी तुम जैसे फूल को पाके खोना सीथा तुम आगें दीदी हम लोग कब से तुमा इरा देख रहे थे मुना तो भूका ही सो गया नहीं दीदी मा जाग रहा हूं अरे क्या बात है दीदी तुम चुप क्यों हो तुम्हें क्या हो गया है दीदी दी तुम रोक हो रही हो क्या किसने तुम्हें मारा है अरे मारने वाले को जान से ना मार डालू जान नाम तो बताओ दीदी नहीं देख मुझे किसी नहीं मारा मैं बिल्कुल ठीक हूं नसीब के मा औरों को भला कौन मार सकता है? और यजब औरों को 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 और शकता है टासा किरां दोलकी को कि अपाल सकता है बड़ों वाला का का डर वाला की का है? प्हुआए है Спhenne, दोखा के डि़करा कर द। मेंक बर्वडbies declar leaf.'" Kabаю! Heक बवकर सरला, बेडी सरला, दर्वादा कुल बेडी सरला, सरला, सरला सरला बाबा, बाबा क्या क्या? अपने घर में कल्य में फंदा डालके मर गई वो, मुझे तो बहुत डाल लगना छोड़ सरकार अगर बड़े सरकार को मालूम हो गया तो हम सब बेमाथ बारे जाएंगे बड़े भाई साब को किस तरह मालूम पड़ेगा? तुम नहीं बोलोगे, मैं नहीं बताऊंगा और अगर किसी और को ये बात मालूम है उसे खरीद लो जब लड़की ने जान देही दी है तो उसे बदनाम करने से क्या फाइदा? रनवीर अगर तुम मेरे भाई नहोते तो मैं तुम्हें गोली मार देता और तुमने वो हरकत की है जिसने इस खांदान को सदा के लिए दागदार कर दिया है भाई साब मेरी बात तो सुनिए अब चाहे कुछ हो जाए मैं तुम्हें इस करनी की सजा दिलवा करी रहूंगा मैं अभी पुलिस को बिलवाता हूँ बाइसाब मुझे माफ कर दीजिए मैं जेल नहीं जाने शाथा भाई साब भगवान के वास्ते मुझे माफ कर दीजिए बाइसाब यह क्या किया आपने बड़े सरकार का खुन कर दिया एक आत्म हत्या दूसरी हत्या कुछ नहीं होगा आप अपनी जबान और अपने होश काबू में रखिए आत्म हत्या के लिए किसी को फास ही नहीं होती और हत्या के लिए जुरूरी नहीं कि करने वाले को सजा मिले उसी को सजा मिलती है जो पकड़ा जाए क्या मतलब मतलब यह कि तुम किसी तरह सरला के पिता को इस बात का यकिन दिला दो कि उसकी बेटी के साथ बालतकार भाई साब ने क्या है दीन दयाल कुद्टे कमीने वासना के भेड़िये तेरी भूख हमेशा के लिए मैं मिठा देता हूँ बड़े सर्कार का खूं कर दिया से पकड़ो पकड़ो उसे ये अदालत केदारनाथ वल्दमरनाथ को दफ़ा 302 ताजीरात हिंद के तहट दीन डयाल वल्दराम डयाल के खूं के जुर्म में उम्र कैद की सजा देती है पावा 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 पाव पावा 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 लेकिन तू फिकर क्यों करता है मैं हुना तुझे कोई तकलीफ नहीं होने तूँगा पावा मुझे प्यास लगी है पाड़ी को रुखनें दे मैं ते लिए पानी ले आऊँगा मुझे मुझे प्यास लगी है न मैं अभी तर लिए पानी लाताम मुझे लेकिन दिए मुझे मुझे लेकिन मुना! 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 झाल, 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 झाल! झाल, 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 झा कि या अल्ला रहम कि पेटे पेटे बेटे बच्चे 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 पागे खुल बेटा हाँ लालू यह देख चमतकार हो गया खान भाई वरना ट्रॉक उपर से गुजरजा और जरा भी चोटना कॉँए आए अरे लालू अगर वो चाहे तो पानी में आग लगा दे अरा क्यों से पानी के फवारें चला देuest अरे बैटे तू तू यह सड़क आरे की दर भाग रहा था मैं मैं जह मैं मैं जह बासन है तुम कौन से गाउं से आया है बच्चे तुम्हारे कोई और है कोई भी नहीं देदी चली गई बापा चले गए और मेरे बड़े बाईया चले गए कोई बात नहीं बच्चे चुप हो जाओ लगता है बच्चा अपनों से बिछड़ गया है परवर्दिगार की मर्जी के आगे किसी का कोई पस नहीं चलता लालू बच्चे का पोटली उठाओ क्यों कर गया हरकत बजाया खुद और सूप दिया हमको कोई बात नहीं हम भी पठान है तेरी बख्षिश पर आँच नहीं आने देगा चल बच्चे चल तू मेरे साथ चल मुना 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 पालो ती बहिंट अरे खान भाई ये किसे ले आए आरे किसे हिंदू का बच्चा है ये देखो लेकिन ये नहीं मालूम किसका बच्चा है हम इसको बहुत पूछा लेकिन ये कुछ नहीं बता पाया तर्ट के नीचे आ गया फिर भी बच गया लगता है कि जैसे खुदा का भीटा हूँ फिर तो इसका नाम अमर होना चाहिए बिल्कुल ठीक यह इर खां का लगते जिगर अमर का कर लाम 3 लाम पां का लाम अमर्णा यह थो जिगर अर्शमा अमर क्वडस म कर दो अर्याओ साथ प्रेट, प्रेट! खुरे! खुरे! हलो, या मैं बहरी लाद दूबड़ बोल रहा हूं बहरी सेट, विक्रम हिरों का बैग लेकर अपनी कारी में भाग गया उर्लू का बथा हलो, पोलिस कंपोरूम कर द así सी प problema ऐ थmotionने 15 जचरे है जो Dick कर दो और, सॉट sabemos कि बांगा है कि फ दुट और ते जोग और जुट कर दो बाद Lena झाल झाल घब वे ठंड़ानी औरानो ऑां अंजाब और인नीaches अरे ब्रदर अपन तो नकली बंदूग के साथ मस्करी कर रहा था अगर असली होता तो अपन फिनिश अरे पीटर तुम यहां इस वक्त अरे पीटर का हीटर बना कर अब मीटर काय को देखता है ब्रदर अपन छे बजे से इधर तुम्हारा वेट करे ला पीटर तुम तो जान यह ले यह बीस हजार है कल सुबह दायनन अनाधाश्रम में जाके दे आना और हाँ उनको यह पता नहीं लगना चाहिए कि रूपिय किसने वेजे समझें समझ गया अरे ब्रदर तुम्हारा भी आंसर नहीं मेरा मतलब जबाब नहीं जो यह पैसा कमाने के लिए डेंजर से लेंजर काम करता है उसे जब गरीबों में बांटता है तो अपना नाम भी छुबा लेता है अब उनको और्फनेश से उठाया पढ़ाया लिखाया एक रिस्पेक्टेबल आदमी बनाया सच प्रदर अपन कितना लगी है जो तुम हमारा दोस्त है पीटर दोस्तो मैं हर अनात का हूँ क्योंकि मैं खुद अनात हूँ बस दिन रात यही प्रातना है जिसका मैं बड़ा भाई हूँ भगवान करे वो अनातना हूँ परवर्दिगार तेरा दिया हुआ बच्पन हमारे हाथों में पलकर जवान हुआ अपने लगते जिगर के लिए एक ही दुआ मांगता हूँ किसी बंडे के आगे इसका सर न चुके और तेरे आगे कभी इसका सर न उठे बाबा आप अल्ला मियास से हमेशे कुछ मांगते ही रहते हैं ओए कौन ख़बीस मांगता है तब कुछ कुछ गुदा ने दे दिया तुझको भेज कर अब तो बस तुमारी सलामती की दुआ मांगता है अगर हर दुआ कुबूर होती हो तो दुआ मांगे मेरा भाई मुझे पच्चे ये दूआ तो हम सुबा शाम करता है लेकिन उसकी अदालत में वक्त से पहले कुछ कबूल नहीं होता लेकिन ये वक्त कब आएगा बाबा कितने साल बित गए उस पर यकीन रखो मेरे बेटे लेकिन हम इतना यकीन दिलाते हैं कि तुम दोनों भाईयों का मिलन दे ये पाढ़ से वानी, अर आई दे आई आई कमाल मुरी बिंदिया, कमाल मुरा जुमका बजाई के चलो भिछवा, लगाई के चलो भुमका कमाल मुरी बिंदिया, कमाल मुरा जुमका बजाई के चलो भिछवा, लगाई के चलो भुमका कमाल मुरी बिंदिया, कमाल मुरा जुमका कमाल मुरी बिंदिया ना करू कोई गुलामी लादू किसी को सलमी हात आओ किसी के तो लोग करे बदनामी बड़े गुलफाम मिले सुगर शाम यहां सभी को मुझ से कोई काम यहां काम यहां हुजूर में हो कमा वहार के मौसम का कमाल मुरी बिंदिया होए एक दिवाने ने पूछा क्या तेरी हो गए शादी तू जो कमारी है आजा बनके मेरे शहजादी मेरे सरकार सुना सुने चांदी के लिए यहां जो बेचते दिल में वो नहीं में हो नहीं मुआप कर राजा परेब न दो हम का कमाल मुरी बिंदिया है कर राजा बनके मेरे शहादी के लिए नहीं जो कर राजा जाने शो मेरे चांदी फ्तर कर राजा बनके मेरे के राजा थाजा जो गलावा जो हाजादी मेरे होटों की हसी, मेरे आखों का नजा मेरे आचल की हवा, मेरे दुल्फों की घटा किसी को मार गई, किसी को तार गई मेरा दिल एक मगर, मेरे दिल दार गई हाँ, कोई दे छल्ला, कोई खंगूटी वादा भी ये जूता, निशानी भी ये जूती घुंगरू बराती, मैं तो जहां जाओं घुंगरी पे सारे जमाने को न जाओं इलाज करू में तो, हर दिल के हर इक घंका कमाल मुरी बिंदिया बजाएके चलू सिच्वा, लगाएके चलू ठुंका कमाल मुरी बिंदिया हुआ महरमानों, महरमानों, कदर्दानों, नौजमानों, मस्तानों अब तक जो आप देख रहे थे वो खेल था अब जो मैं आपको दिखाऊंगा उसको कहते है तमाशा अब आप लोग पूछेंगे, ये तमाशा कैसा, कदर्दानों, ये कोई जादू का खेल नहीं, नहीं ये मैसमेरिजम है जर्दा एक मिनिट अब जो तमाशा मैं आपको दिखाने वाला हूँ, वो ये है टोपी मास्टर कोट वाले साब और धोती वाले साब और वो कहां गए हाँ, चश्मेवाले साब, आप चारो अपनी जेबेंटे टोल कर देखिए क्या आपकी जेब में आपके बटूए हैं? तारे बाहर, कैसे हो सकते हैं? क्योंकि मैंने आपके बटूए को उड़ाकर इस पोटली में डाल दिया है देखिए एफ दो हाँ ये रात तीन ये कोई जेब काटने का दंदा नहीं है साब इसे हाथ की सफाई ये हाथ का खेल कहते है अब आप लोग चाहें तो तालीम मार सकते हैं लीजी ले लिया ना बतला मिटकी भड़ा जिल्की गरीब केचुले को बुझा दिया ना मेने बर के लिए शरम नहीं आती तुझे मजमा लगाकर अपने छोटे भाई से लोगों जेबे कटवाजी बिरती है अरे भारशन तो ऐसे दे रहा है जैसे छे मेना का राशन भरका है मेरे घर में अरे छोटे भाई को लेकर गरीब लड़की पेट पाले के लिए चोरी चकारी नहीं करेगी तो और क्या करेगी अरे तुझ जाए यहां से तुने अपना तमाशा दिखाना ता दिखा लिया अब तुम मेरा खेल लेखना रनवीर से अब हरी कैसे आना हुआ यह आप से मदद मांगने आया अपने मदद विक्रम नाम का एक आदमी है जिसके बारे में कुछ तो आपने भी सुना होगा जानते होंगे काम के बात क्यों अब हरे मेरे पास फालतू बातों के लिए वक्त नहीं है वही तो मैं भी कह रहा हूं से इस विक्रम ने मेरा जीना हराम कर रखा मेरा माल या तो लूट लेता है या पकड़वा देता है अकेला में जरा हलका पढ़ रहा हूं यह कौन सा मुश्किल काम है प्रेम जी जी जरा विक्रम को खबर कर दो के कल ठीक 12 बजे डबल हाइवे से विहारी का माल जा रहा है बगर नभी सेट कल तो मेरा माल जाल है यह दुश्मन को फासने के लिए जाल है माफ कीजिए मेरी गाड़ी जरा खराब हो गई है आपके पास पाने का सेट है जरा सी चूंबी की तो अपनी जान सा हाथ दो बैठो गया मुदा क्यों कौन है तुम क्या चीए तुम्हे माल का माल? कौनसा माल? कैसा माल? मैं अच्छी तरह जानता हूँ इस ट्रग में बिहारी का माल पूना जा रहा है पताओ कहां है वो माल? हूँ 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 पीछे कहां हूँ कहां हूँ मुलक्त लिए या बिलिल पनर अरे एक अकेले को बहुत सारी मिलकर मार रहे हैं छोटू तू गाड़ी वहां से ले कर रहा मैं देखता हूं कर छोटू झाली कर बध्य करे — अ कि पिना जड़ कि अंग अगई जूँ हो जाई लुट कि अपले लुट खर वी कि अपले लुट उर चाल सिंगत ही झाल हैं कि अवर दो इस बाम जो कि आहां चाहिए भाइभ बहुत बहुत्वत शुकूरिया दोस्त अगर आज तुम ना आते तो मैं ढया था कॉन तुम कमाल कर रहे हैं याप दोस्त भी कह रहे हैं और पुछ मिरें के कौन तूम नहीं मेरा मतलब है नाम क्या है तुमारा मेरा नाम है अमर खान अमर या मर क के साथ खान कैसे भगवान की इस रचना को खुदा के बंदे ने पाला है इसलिए अमर के साथ खांग अरे बहुत खुणब बह रहा है चैराम जी की आए हाव राजपत यह मेरा दोस्ते राजपत है बंबई में पान लगाता है और बनारस में नौटंकि चलता है और हम इनके यह हमारे राम है तो हम इनके हनुमान है और मेरा नाम विक्रम है जब तक मैं जिन्दा हूं अमर तुम्हारे यह अहसान कभी नहीं बुलूगा कैसी बात कर रहे हैं आप मेरे बाबा कहते हैं कि एहसान खुदा करता है उसके बंदे नहीं मुझ पर तो दोनों ने किया है हमारा ऐसान है कि में जंदा हूं , हम दोनों के जरूर कोई बिछली जनम का रिष्टा होगा , क्रूरा भाई , काहाँ रहे तु , जामली मोलले में शेरा गाराज है , और मेरा पता ही है, मिलते रहना जरूर मिलूगा चलता हूँ ब्रदर क्या बात है आज बहुत एपी नजर आता है आज एक ऐसे शक्त से मुलाकात हो गई दिल खुश हो गया ब्रदर तुम इतना खुश है और अपने एक सीरियस प्राब्लम लेके आया है तुमको अपन का मदद करना अच पढ़ेंगा जरूर करेगा, बोल क्या चाहिए आज जो जी चाहे मांग ब्रदर आज तुमको थोड़ा एक्टिंग करना पढ़ेंगा एक्टिंग? हाँ ब्रदर तुमको शाम को साथ बज़े सनन सेंट होटल जाना पढ़ेंगा पढ़ना ची नहीं मांगता तो? रोजी अपन को देखने के वास्ते आएंगा सनन सेंट में देखने के वास्ते? हाँ ब्रदर आप उनने उसको नहीं देखा उसने आप उनको नहीं देखा ब्रदर तुम एक इचिक काम करो उधर पीटर बनके जाओ यानि के हम और कोई ऐसा चक्कर चलाओ कि वो तुमको पीटर समझ कर हेट करें डिसलाइक करें और शादी का बाद खुदिछ ब्रेक कर दे तो यह सब तुम खुदिछ क्यों नहीं कर लेते? ब्रदर तुम तु जानता है कि छोकरी के सामने जाते ही अपनका हाथ पाओ ठंडा होने लगता है ब्रदर करेंगा ना तुझ आज तक कभी नाका है मैंने थैंक्यू ब्रदर थैंक्यू क्या नाम है उस लड़की का? रोजी रोजी प्रिया तुम हमसे जासी इंटेलिजन्ट है जासी स्माट है बंबई का सबसे लीडिंग मौन है वो तु है प्रिया पीचर हमको सानंसान में मिलने को आएंगा वो हमारा सूरत कभी भी नहीं देखा तो मगर हमारा जगा सानंसान चले जाएंगा उसका ऐसा इंसाल्ट करेंगा उसको ऐसा आक्टिंग बताएंगा कि हम उसको बहुत हेज करता है तो फिर वो खुद मारिज को ब्रेक कर देंगा और फिर हमारा लाइफ जॉन का वाइफ बनकर हेवन बन जाएंगा प्लीज प्रिया तो दिये तुम चाहता है कि हम रोजी बनकर होटल सनन सन में जाए और उसका इंसल्ट करते राइट तो कर देगा मैं आप बता सकते हैं यहां कोई मिस्टर पीटर मिस्टर पीटर? यहां वह यहां हम इस देख मैं यहां यहां मैं यहां यहां पीटर? रोजी यू फूल इतना हैंसम लड़का तुझे कहां मिलेगा ऐन्यूवे डूटी इस डूटी एस्क्यूज मी आप मिस्टर पीटर है? जी हां मैं ही पीटर हूँ और आप रोजी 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 आयाये पीटर उन लोग के पथे तुने इस लड़की के लिए ना कर दी यू बीस्ट यू रफूस दिस ब्यूटी हाँ बैठे है थेंक्यू दरहसल मैं आपी का इंतिजार करा था और मैं भी आपी का थुन रही थी अब अब डाल प्रिया यह क्या कर रही है तू तू चगड़ा करने आई थी तू पान कॉफे मिस्टर रिक्रम यह लडाई करने का कूई तरीका है बगकप, प्रिया परिया अटक आप यह घूर घूर के क्या देख रहे हैं आप पहले कोई खुबसूरत लड़की नहीं देखी खुबसूरती का मतलब यह नहीं कि दिनबज शीशे के सामने खड़ी रहूं और कोई बिचारे इंतजार में बैठा अपनी आखों को पैंडलोम की तरह इधर से उधर और उधर से इधर घुमाता रहे। आई लाइक नहीं करते आप लोगे हाथों मों भी पता दीजे सुन लीजे मुझे वो लड़की आप बिलकुल पसंद नहीं जिनकी जबान से वर्ट्स के बजाए नीडल्स निकलती हैं सुनिया निकलती हैं आप ये अपने सिग्रेट बंद करेंगे मुझे थूआ बिलकुल पसंद नहीं पसंद नहीं तो फिर साफ साफ सुन लीजिए मैं सिग्रेट पीता हूँ और चेंड स्मोकर हूँ स्कॉच भी पीता हूँ और आपको देर से घर लोटता हूँ मेरा मिजाज कभी बरब की तरह थंदा रहता है और कभी अटम बाम की तरह फूटता है फिर तो मैं भी आपसे कुछ नहीं छुपाऊंगी मैं पहले भी चार बार शादी की कोशिश कर चुकी हूँ चार बार ये पहला लड़का शादी से एक मैने पहले मर गया गॉड ब्लेसे सो दूसरे को कैंसर हो गया ब अशी लड़की से हर्गे शादी नहीं करूगा जिसके पास मौत की अजिंसी हो और मैं भी ऐसे आदमी से शादी हर्गेस नहीं करूगी जो कावड हो दरफोख हूँ लसन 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 डॉन्ट कॉल में बेभी तो क्या आंटी बोलो शचाद प्लीज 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 यूड़की तो मैं चौदा दिन तर्च में जा के रोंस दो कैंडल जलाया करो तो आपका निशाना तो काफी खराव है यूसें तो बी कॉकाइड ओ यू मिस्ट गह सब्सक्राइड बाइद राखाव हरा तो एक दिन अगबर बाथा ने तंसें जे पूझा पता तंसें सुपारी कच्ची खायबा के पक्की तो क्या अगबर बाद्शा तंसें का पाल लगा रहे थे अरे ना ही लल्लू हम तो तो से पूछत रहीं कच्छी फक्की दो दो गेर दे हाँ तो अकबर बादशा ने तानसेन से पूछा कि ए तानसेन पता संगीत का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है सिवाए राजपत के और कौन हो सकता है आए अमर भाईया लगाओ हमार करेजवा में चोट हमकर संगीत का दुश्मन का हत है एक बार हमारा गाना सुन तो लेओ लेकिन तो हर पास हमारे लिए टाइम ही नहीं है मिल गई राजपत भाई मिल गई अरे का मिल गई मिल गई चिलात है तान सेम की फोटो तुम अपनी दुगान पर लगाना चाहते थे ला हरी कहा तो हम तो संगीत समराट के दर्शन के लिए तरपत है जल्दी दिखा देखो दर्शन का असली मगा लेना है तो अपनी आँखे बंद करो मैं इसको बहां लगाता हूं हम अरे के का प्साथ बंद कर लें जल्दी करा शारी की देखने के लिए तरपत रहें सारा हिंद्व्तान चान मारा लेकिन कहीं तस्वीर देखने के नहीं में राषि आप अच्छा देखा था अरे इस ऐस हूरे कहां पर भाज गये कि वस्त्री नारी मारा गया अप्रमचारी कि अच्छ कि अच्छ कि उठाकर पहन ले जाने सोने की जंजीर सोनी के गले के लिए है यह सोनी का नहीं सोने का गला है अरे ऐसी जंजीरों पे तो थूखती भी नहीं सोनी संभो दादा को जानती नहीं शायद इस अलाके में तो लोग नाम सुनते ही दुम दवा कर भाग जाते हैं लोग नहीं चूए होंगे, मैं सोनी हूँ, मेरा नाम सुनकर लोग भागते नहीं, जमा हो जाते हैं, और फिर जूमने लगते हैं हाई, किसी एदा पर तो मर मिटे हम अरे चल चल, रासा नाप अपना अरे छोड, आज कल तो तरह धंदा कैसा चल रहा है धंदा? धंदा तो मंदा ही चल रहा है, सुन, तू वैसे बुरा नहीं है मेरा एक काम करेगा जी, जहान जहान, बोल, क्या चाहिए तुझे? वो एक सरपरा सुल्तान है, खामखा की उकुमत चलाना चाहता है मुझ पर उसकी नियत और इरादे ठीक करने समझ ले तेरा काम हो गया, उसका नाम क्या है? उसका नाम है अमर अमर? वो जामली महले वाला? हाँ वही तू घर जा? मैं निपट लूगा उससे अलो अमर वो अपना समान धंदा कैसे चल रहा है सरदार जी? आज कल बहुत कमदिशन चल रही है माराज आज कल दसा हमर भाव हाँ जी तो आड़ फिल्म लेनिज कोई जान पिचान वाला है गाए अरे हाँ वो डिरेक्टर अभी टेंडन है ना? हाँ जी वो ना दी गड्डी आंदी सारे गुल कदी गदी ये साड़ एक कामगरो ना सवने हो साड़ेस मुझे नी हिरो थे बड़ा आदेो एन्नू? फिल्म लेन इज कोई सरार थे हिरो एन्नी वो थे कंपटीशन ना सवाल ही नी हो हाँ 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 मैं गल करांगा रवजी ना चंगल स्रीकाल स्रीकाल आफ करना बैसाब तुझे माफ नहीं करूँगा क्या मतलब? मतलब तो सोनी समझागी मैं तो सबक सिखाऊँगा सराफत का सबक किस क्वे के मिंडग हैं आप? अभी बताता हूँ अभी बताता हूँ अभी आप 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 मुझा किस दो, हाँ, मैं होटल इमरान से बोल ला हूँ वे माम नहीं, होटल इमरान कमीन है, तरह गाली निकालता है बोल, बोल निकाली मैं कहता है छोल लो से, माज कहीं का चल पलीस्टेशन, चल इसमें का साव, इसने तो मेरा बेडा गरक कर दिया है खान साव, ये तो आपकी शराफत और इज़त को देखते हुए, मैंने इसे छोड़ना मनजूर कर लिया नहीं तो ऐसे गुंड़े को, चार छे महीने अंदर की हवा खानी बढ़ती आपका बहुत मेरबानी इस्पेक्टर साव हम आपका यहासान सिंदगी पर नहीं भूलेगा अहसान की बात नहीं है खासाब, इस आलाके में आपको कौन नहीं जानता लोग आपकी नेकनामी की कस्में खाते हैं मैंने सोचा था, जिससे आपका दूर का रिष्टा होगा, उसमें अच्छाईया ही अच्छाईया होगी मगर आपका अपना कोई ऐसी हर्कत करेगा, यह तो मैंने खौब में भी नहीं सोचा था आपका बहुत बहुत शुक्रिया है अरे, खान भाई, अमर कहा है अमर बेटा, कैसा है तू? शेर खान का इसत कितना बढ़ गया आज, पुलिस चौपी में भी उसका नाम लिखा गया कुंडे आवारा अमर का बाप शेर खान पारवती भेहन हमेशा कहा करती थी के खान भाई अमर बड़ा होकर एक दिन तुम्हें हज कराने ले जाएगा उसको क्या पता था कि आवर बड़ा होकर अपने बाप को ठाने ले जाएगा जो जगह हम जिन्दगी में आज तक नहीं देखा तो हमारे बेटे ने हमको आज दिखा दिया हम बहुत खुश है अमर बहुत खुश है इतना खुशी दिया हमारा बच्चा कि हम उसको समाल भी रह सकते मुझे माफ करतो बाबा अमर राष्टी के बिना सूरज पारी के बिना सुमंदर और इस्द के बिना पठान किसी काब के नहीं रहते हमारे आखों में देख इनमें एक पठान मर रहा है जो घर्दन अल्ला मिया के सिवाए और किसी के सामने नहीं जुकी थी आई तुमने उसे सारी दुनिया के सामने जुका दिया बाबा मैं जानता हूं मैं जानता हूं कि मेरे वेज़े से आपका बहुत शर्मिंद की उठानी पड़ी इसलिए आपने बाबा को कितना रुलाएगा अपने बाबा को कितना रुलाएगा हमारा इस्ट नाम तो आग में ब्या दिया अब जागर चाट भी लेगा हमारी बाबा ये है हमारा वेडिंग इन्मिटेशन कार्ड वाव रोजी वेड्स पीटर पीटर तरी शादी पीटर से हो रही है क्यों वो इतना बुरा है क्या ने वो तो बहुत हैंसम है लेकिन तू तो जॉन से प्यार करती थी ना अरे यार, हमने सोचा काई को मामी और डाडी को टॉचर करने का शादी A से हो या B से बेबी और बाबा ही तो प्रोड्यूस करने का है कर देगा आचा सुन, you are my best friend, जरूर आना हाँ, प्लीज जरूर आउंगी, जरूर आउंगी Come on my boy, get ready ये तो धोका है, सरासर धोका है Peter वो बंदरिया जो दुलहन बनी हुई है, वो रूजी नहीं है ये धोका है, रूजी, सरासर धोका जो लंगुर दूला बना हुआ है, वो पीटर नहीं है रोजी तो वो है, जो उसके साथ खड़ी है, रेड ड्रेस में मैं बात करती हूँ मैं जाके दिखता हूँ बड़े थोके बाज है आप, अनार दिखाकर घोबी बेचते हैं क्या मतलब? अपने आपको सामने लाकर अप्रूफ कराकर अब उस लंगूर से मेरे सैली के शादी करा रहे है जबान समाल के में साब वो मेरा दोस्त है और दरहसल वही पीटर है पीटर वो है? तो फिर आप कौन है? मैं विक्रम हूँ और आप मैं प्रिया हूँ रोजी की फ्रेंड प्रेंग धरिंने चो हो सकत जा ता गूरिंस प्रिशना तो हो एतरे सकत मा दोसे बूंगा भोका लुचा इका ह क्म मन्चा ही लड़की कहीं कोई मिल जाए अपना वेह साल छादी का एरादा है मन्चा हा लड़का कहीं कोई मिल जाए अपना वेह साल छादी का एरादा है मन्चा ही लड़की मन्चा ही लड़की कहीं कोई मिल जाए अपना वेह साल छादी का एरादा है अपना वेह साल छादी का एरादा है देखी है मैंने भी देखी है खाबो ख्यालों में कोई परीची हाँ चल में चेहरा छुपाए वो तस्वीर जैसे हो शर्मों है आगी हाँ ये तसम से लुट गया मैं तो मिट गया मैं तो पहली नजर में कहीं कोई मिल जाए अपना वेह साल छादी का एरादा है कि अवेखी हाँ जाए कि आपकि आपका पात्रい एंग लालालाला मैने भी इक दिन तो देखा था कूई अनाडी सा पुद्धु दिवाना मैंने भी एक दिन तो देखा था कोई अनारी सा बुद्धू धिवाना जाद हो था क्या उसकी आखों में आउसकी बातों में मैंने न जाना हाई कसम से लुट गई मैं भी मिट गई मैं भी पहली नजर में सही तोई मिल जाए अपना भी इस साल शादी का इरादा है रातों की बेचन भाहों में चुपचाप जलता है ये दिल दिवाना दिवानी शुमा भी जलती है ये राधी जाने न दादल परवाना हाई कसम से दिल में है जो आएगी वो कब मेरे घर में कहीं वो मिल जाए अपना भी इस साल शादी का इरादा है मन्चा ही लड़की कहीं कोई मिल जाए अपना भी इस साल शादी का इरादा है अपना भी इस साल शादी का इरादा है हाणा भी करें पांच ककदेश पांच कदस बांच कदस पंच का दस पंच का दस पंच का दस थाक आठ रुपए में डी मिक पंच का दस थाकर तटका डी मिलुटत कुप किसम और भट पांच का कोई है कर राठ कार। आरे ये लो ठीकट मुझे दो आरे जा छुट्टा ला जा छुट्टा कहांसे लाओं? पांच कादस आ लालकी दो टिकट मुझे दर उरे जल्दी आना उधर चलना माल लिका है माल मैं जट एकंगवर मैचा लिख वर ये लो भीज रुपाए आँर टिक है है आज mode of you हाथ सुंने ऑजा कुम है य हाट निय लगांव कका है मैंने मैं अ क्या है मैंने ब्लंक में दिकैन बजती है और कहिती ही कैसी क्चिया वाट करे ओ है उ ठीटिर्फ्रेज शेल पर व्हे мужч gir नि sniff करें पर बैठेगüber अरे चल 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 क्या रहे रहे हैं तुम क्योंना भाई आप सब उल्टा सोच रहे हैं ये मेरा इंतदर कर रही थी हम दोने पिच्छे देखने जा रहे थे अच्छा हो मैं टेक्सी पकड़कर आगया बस के लाइन में नहीं खड़ा हुआ अच्छा तो आप लोग इस तरह भुरी बाली लड़कों को तंग करते हैं अच्छा क्या सोच रहे जरापन को भी बोलना मैं तेरे को देखर ये सोच रहा हूँ क्यों न मैं भी ये धंदा शुरू करतूं एई क्या बोला तू जरा फिर से बोल तेरा दिमाग तो नहीं खराब हो गया अरे ये काम बहुत जोखमका है अगर तू कर सकती है तो मैं भी कर सकता हूँ दोनों मिलकल करेंगे अरे नहीं तेरे को नहीं मालूम ये काम बहुत लफड़े का है अच्छा कुछ नहीं रखा इस काम में जब देखो पुलीसे भागो डवर डर के मैं तेरे को बोल देती हूँ ये चक्र में कभी ना पढ़ना हाँ जो तु मेरे को बोलता था वही मैंने तेरे को बोलना शुरू कर दिया एक बात बोलू सुनी हाँ बहुत बाहर से तु कैसी भी है लेकिन दिल की तु बहुत अच्छी है मैं भी एक बात बोलू मेरे को बहुत लोग बोला है काम छोड़ने के लिए लेकिन मैं इस कान से सुनती थी और इस कान से बाहर निकाल लेती थी लेकिन जब से तु बोला इस कान से सुना और सीधा दिल में आगी तेरी बात मैं रात पर सोचती रही अच्छा रात भर सोचती रही इसलिए टिक्टे ब्लैग में बेच रही थी वह उसला आदत पढ़ गया है न छूटता ही नहीं लेकिन तुम बोला ठीक था बहुत लफड़ा है इस काम में अगर इस काम में बहुत लफड़ा है तो फिर इसे छोड़ की नहीं देती प्रामिस तो नहीं करती कोशिश करूगी चलेगा चलेगा मेरी गयर मौजूद्गी में तुम लोग इतना सा काम नहीं कर सके अगर मुझे मालूम होता के मेरे आदमी इतने निकम में हो गएं तो मैं हिंदुस्तान छोड़ के बाहर नहीं जाता अब इस काम में देर नहीं होगी प्रेम उस तरह और साबून दोनों बड़े काम की चीजे हैं न बाल रहे न खाल पर आपनादा आपन बनाता है आए बटिया आए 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 अराम से बटिया झाल झाल क्फ़र दगा जब बाट कर दोन खब हा दो कर दोन कि अथ दोन कर दोन दोन खिक उसन उखा दोन क्थजब लमेंग दोन कि अव्रोंollar कि अव्रोंकिन क्ष़र दोन झाल झाल कि उल्लू के पठ्थे जोजफ की शादी तीन साल पहले मैं मैं खुछ करवाई थी कि मैं नहीं जानता हूँ तुम्हारे बॉस को मुझसे क्या दुश्वनिया लेकिन दूसरी बार मेरी जान लेने की नाकाम कि मैं खोशिश करके उसने एक ऐसी लड़ाई शुरू कर दी है जिसे अब मैं खतम करना है जे, अभी जी कर दो कर दो प्राइ्ट में घजू पुच हो अरह झांट प्रॉणी तूरी तफ में जब जो हम जए एंग प्राइम को में जए जए बाइम बाइमे जए एंग कर दो कि ए्यार्व नड़ी है? प्रणबी ने तुझे जिस काम के लिए भेजा है, मैं भी उसी काम के लिए आया हूँ, बता, कोडवर क्या है, बता बोल फूलो में खुश्बू है फूलो में खुश्बू है फूलो इन फूलो में खुश्बू है यह कागस की फूल नहीं है आप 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 मैं तुम्हारा इंतजार करा था हीरे कहा है जहां मैंने रखे हैं अपनी मौत से मजाख मत करो विक्रम तुम शायद रनबीर को नहीं जानते नाम जरू सुना था आप शकल भी देख ली खुशकिसमत हो तुम जो आज तुमने मेरी शकल देख ली क्योंके अब तुम सीधे जहन्म पहुंचा दी जाओगी एक आदमी को जहन्म पहुंचाने के लिए इतने ही अमराज काफी कोशिश करनी पड़ेगी इन लोगों को इसी बात का तो दूख है कि इने बिलकुल कोशिश नहीं करनी पड़ेगी जानते हो इनके हाथों में क्या है इन्हें मशीन गन कहते और जब इनका ट्रिगर दबता है तो एक सेकंड में सो गोलियां चलती और मेरे इशारे पर जब ये ट्रिगर दबेंगे तो सब मशीन गने एक साथ चलेंगी और हजारों गोलियां तुम्हारे जिसम को तार तार कर देंगी तब तब मैं देखूंगा तुम्हारे चेहरे पर ये मुस्कुराट कैसे रहती मैं आखरी मौका देता हूं बता दो हीरे कहा है वही जहां मैंने रख्या है ठेड़ो रन्बीर इस लाल बटन को देख रहे हो इसको दबाने पर गोलिया नहीं बलके हजारों वोट बिजली तुम्हारे जिसम से गुजर जाएगी और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा और तब मुरे अफसूस है मेरे चेहरे की मुस्कुराहट तुम देख नहीं सकोगे हम घर आयोए महमान की इज़त करते हैं हाथ आयोए दुश्मन को छोड़ देना हमारे धंदे में बेवकूफी है और ये बेवकूफी मैं नहीं करूँगा आज से मैं तुम्हे अपना दोस्त अपना पार्टनर बनाता हूँ रनबीर ए के गदर जानता है और ये रहे है तब तेरी की क्या होगे अपने को ये भी बाजी हार गया दादा तुम ये तास की बाजी भी हार गये और इसक की भी गोल डगरो नहीं तुमाट डालूगा दादा वो तमासे वाली छोगरी है ना तुमारी सोनी वो गैरेज वाले छोगरे से मूँ काला करती फिरती है तुझे कैसे मालूम मैंने खुद अपनी आखों से देखा है दादा आई शपत तो ये लफड़ा खत्म करना ही पड़ेगा चल सनी मा देखन को जाएं गोड़ी चल सनी मा देखन को जाएं गोड़ी ओ चल सनी मा देखन को जाएं गोड़ी लैला तेरे जैसी मजनू मेरे जैसा दोनों कैसे मिले फिर तमाशा क्या हुआ वो तमाशा हम देख आएं गोड़ी चल सनी मा देखन को जाएं गोड़ी ये सनी मा तो तेरा वहाना है वहाँ ले जाके मुझे को सताना है जब अंधेरा होगा फिर मेरे हाथों पे खार तेरा खुगा मुझे को सफेरे पता ओ दिवानी मैं जानो चाने तोड़ी ना रे बाबा सनी मा में जाओ ना तभी ना रे बाबा सनी मा में जाओ ना तभी ना सनी मा तो होटल में जाओ दी कुछ बेगाने होंगे कुछ अंजाने होंगे तो दीवाने होंगे बड़ा आएगा मजा दिल की बातें दिल को सुनाए गोरी चल हम दोनों होटल में जाओ गोरी होटल में बाबरी बाबा संग तेरे में होटल ना जाओंगे जान आपत में ना मैं पसाओंगे ओ संग तेरे में होटल ना जाओंगे जान आपत में ना मैं पसाओंगे सुने कैविन में तू लेके जाएगा मुझे पिर क्या सुझेगे तुझे क्या भरोसा है तेरा कोई देखे तो रुस्वाई होगे ओरी ना रे बाबा मैं होटल तो जाओं ना तभी ना सनीमा ना होटल तो फिर ना जो होटल तो मेले में जाएं गोरी मेरी बाहों में तु तेरी बाहों में मैं मिलके घूमेंगे हम कोई देखे भी तो क्या मिलके जूमें हम नाचे गाएं गोरी चल हम तोनों मेले में जाएं गोरी मेले में तो वरतबा काहे काहे पहले मेले में मुझका घूमाएगा पिर हिंडोले पे जूला जूलाएगा अर पहले मेले में मुझका घूमाएगा पिर हिंडोले पे जूला जूलाएगा जूलाओ उपर जाएगा फिर तु मौका पाएगा चुले पे जोड़ा जोड़ी तु करेगा चुले पे जोड़ा जोड़ी चल हम दोनो मेले में जाएं कोरी ना दे बापा मैं मेले में जाओं ना कभी चल सनीमा ना दे बापा चल फिर वोटल ना दे बापा मैं तेरे संध जाओं ना कही ना दे बापा मैं तेरे संध जाओं ना कही प्रेम राश रचाओ इसके साथ है ये शम्भू हो संभाल कर बात कर अबयो कालिये अपनी देड़ गर्स की जबान अंदर रख नई तो अविस्सा टेटूओं मसकूंगी की निकल की भार आजागी अरे तुछ से तो बाद में निप्टूंगा रहने पहले तो जराइस हरामी स क्यों पिश्ली मार भूल गया क्या अरे मच्छल को एक दफा काटने का मोका मिल गया तो वो क्या मौत से बच जाएगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह भी कुट्ते आपके अपने साथ पिल्ले भी लेगर आया है बाबा मैं तुम्हारी कासम खाकर गयता हूं तुम्हारी नासों के सोगन कहा कर गयता हूं कि जिन जिन्देगी में किसी पर फिर कभी हात नहीं उठा कर याला घर मय व मैने now दो उमर मुरियबेची म grouping छोर adopt को लाकी अखे को अके को अरो हखिए को कर पाखकल ममार मैंने मैंने हाथ नहीं उठाया बाबा मैं जानता हूँ मेरे बच्चे जानता हूँ हरामजादो इन पूड़ी हड्डियों में अब भी इतना लुआ है तुम मेंसे एक-एक की हड्डी का सुर्मा बना सकता है एक नाई नाई हमारा जख्मी शेर ही काफी है तुम जैसे कुट्टों के लिए उठ उठ अमर तेरा बाबा तुस्से कह रहा है जाओ हमने तुझे तेरी तवां कस्मों से आजाद किया उठ शेर खां के शेर उठ अमर आज अपने लिए गई अपने बाबा की इजज़त के लिए होड़ खाबरदार कोई तूसरा बीच में आया तो यह लड़ाई सिर्फ यह कमीना और मेरा शेर लड़ेगा आगे बड़ा अमर अगिया बजलड़ जाए ने की इनमर ऊनिकी यह जैस यह झी समय में आप HUMANार सविंड आप इनमर, वज़े बालदा में ढरे निः मैं अekारा यह जो तूसरा ने आदो गर खाए्र घाथ 없어 जो चुझे ए Keeping झाल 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 मेरे बच्चे हम झाल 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 यह हम नहीं जानते बच्चे लेकिन कस्म है परवदिगार की कभी खान से उसकी जान मांग लेना वह खासकर तुम पर निशावर करतेगा बहुत तुम्हें अपने खास दोस्ते मिला तो बहुत देर से अकेला खड़ा है सोच तुम से मिला दूँआ विक्रम इन से मिलो यह विजय श्री दांस ड्रामा डिविजन में काम करती हैं यह मेरे दोस्ते विक्रम हलो हलो जो विक्रम आप किसका इंतिजार कर रहे हो तुम हमने जिन-जिन को बलाया थे सबाग है मेंने दो एकी को भूलाया था लेकिन व अभी तक महीं आया नहीं विजव इन पूझा दोस्ते लग ऐ पुरानी दोस्ती लगती है नहीं दोस्ती तो नहीं है लेकिन जब भी मैं उसे मिलता हूँ ऐसा महसूस होता है जैस मेरा रिश्ता रिच्ट इम मैरा उसके साहाँ बड़ा दिल्चेस वार्मी है, तुम मिलोगे तो काफी इंतिजान करवाया तुने इन से मिलो, यह है मेरे बिजनस पार्टनर रनबीर, आज की पार्टी हमारे बढ़ते हुए बिजनस की खुशी में नहीं दिये और यह है मेरा दोस्त अमर विक्रम बहुत तारिफ हैं कर रहा था तुमारी, विजय श्री आमर यह है मेरा दोस्त अमर, और यह है मेरी आ आ आ ज्यादा कहने की कोई जरुवत नहीं है भाई, सारी मेफिल को अगर दुरबीन लेकर देखा जाए ना तो एक ही चेहरा रोशन चमब करा मुलाता है Excuse me अचा भाई सुनो, तुम लोग बाते करो, हम लोग जरा महमान से मिलके आते Okay नहीं बड़े भाई, अपना ग्लास तो यह है Cheers Cheers यह क्या, ना सोडा, ना पानी पानी पिना तु मैने सालों पहले छोड़ दिया था मुझे नहीं बताएंगे, कौन था वो अपना तुम्ही तो अपनी हो, तुम्ही क्यों नहीं बताऊंगा बहुत पहले की बात है हम दोनों, मैं और मेरा अब पार्टी रंग में आगी मैंने विजेश्री को नाचने पे राजी कर लिया नाचने की तो तुम्हारे पुरानी आदत है आदत नहीं शोक है आदतो अई यार तेरी आरी हमें जान से है प्यारी है यार तेरी आरी हमें जान से है प्यारी तेरी यारी पे जान लुटा देंगे लुटा देंगे लुटा देंगे तेरे साथ है मरना जीना जहां तेरा गिरेगा पसीना हम पसीने पे खून बहा देंगे बहा देंगे बहा देंगे आई यार तेरी यारी हम जान से है प्यारी आई यार तेरी यारी यू राह में चलते चलते कोई यार नहीं बन जाता यू राहा में चलते चलते कोई यार नहीं बन जाता लगता है के तेरा मेरा लगता है के तेरा मेरा वोई पिछले जनम कहना था ओ यार है जो दुख पाटे तेरी राहों से चुन के काटे तेरे कदमों पे भूल बिछा देंगे बिछा देंगे बिछा देंगे ए यार तेरी यारी हम जान से है प्यारी ए यार तेरी यारी मूरत है सचाई की तूबा की सारा जग है धोका मूरत है सचाई की तूबा की सारा जग है धोका तुझ पे है भरोसा जितना उतना न खुदा पे होगा तेरी और जो आँख उठाए तुझ से जो कहीं तकराए सारी दुनिया में आग लगा देंगे लगा देंगे लगा देंगे आई यार तेरी यारी हम जान से है प्यारी तेरी यारी पे तेरी यारी पे जान लुटा देंगे लुटा देंगे लुटा देंगे आई यार तेरी यारी गाड़ी ठीसे बना ले ना मैं जा रहा हूं बार कावल के करना है अरे आप वो कह रहा हूं कि अरे ओमर भाईया अरे सुना तनी इधर ता आओ क्या वाद है राजपत भाई बहुत खुछ नदर आ रहे हो कोई लोट्री वोड़ी लगए क्या अरे का बात करतो है रुपाईया पैसा तो राजपत के हाथ का मैल है वो की कौन परवा करत है तो फिर किसी छोगरी जांख लड़ गई क्या राम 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 इका बात करतो छोटु भाईया हमका चाज जूत यहां मार लो लेकिन किसी कन्या का नाम हमाने पास ना लो हम तो ठहरे अखंड भ्रमचारी हम तो हनुमान जी के भगत है तो फिर उच्छल क्यों रहे हो उच्छलने की तो बात ही है ना अमर भाईया देखा हम क्या लाएं है तो के दिखात है अरे दुलानिया का घूंगट है हार्मोनियम पूरा तीन सो रुपया खर्च करके लाएं हैं तो कि खुश करने के निये हैं आप तो हमार गान सुनना ही पड़ेगा हार्मोनियम ने आयलाने का क्या फाइदा गला बदलवाता तो बात भी थी देखा चोटू भाईया हम का गुस्ता ना दिला हमका तो लगाता है कि हमार बाल सुफेद हो जाए लेकिन हम तुमका ना चोड़ा हां तो कहो अमर भाईया काउन सा पान लगाँ लगाता एक साधा पान पान तो बड़ा साधा खातो बड़ी लच्छे-दार पार्टी में जाता तूमसे गिसने का अरे हमका सब मालूम है अम नहीं देखा जब तक खुद ना देख लो फिर कभी मत कहना हो चल अरे पान तो लेते जाओ बुरा मान गए अब चलो पस गया है आज मेरा दिमाग बहुत तेज चल रहा है रनबीर हारने से घबराना मत तुम चलते जाओ प्यारे वो पुरानी कावात यादना सौ सुनार की एक लोहार की अज आदमी जेल से छूटा वो अंदर से चुपा कर एक शौल लाया है और वो शौल उसने ले जा कर रामलाल की बेटी को दे दी ठीक है तुम जा ठीक है सर्थ क्या वात है कुछ फरेशान नदर आ रहे हूं कौन है यह रामलाल की बेटी सोनी नाम है उसका सडकों पर खेल तमाशा करती और यह रामलाल मेरा खास आदमी था ताले तोड़ने में माहिर था और यह शौल का किया किसा है विक्रम यहां से 50 मिल की दूरी पर एक मंदिर है उस मंदिर में दो मूर्तियां थी, सोना, चांदी, हीरे, जवराद से लदी हुई, आज से पांच साल पहले, मैंने उस मंदिर की मूर्तियों को लूटने का फैसला किया था, और उस काम का इंचार्ज, रामलाल को बनाया था. दो दिन तक तो रामलाल मंदिर की आस पास वाली जाड़ियों में चुपा रहा, लेकिन उसके बाद पुलिस के हाथ लग गया, बुजारी के बयान से रामलाल को पांच साल की सजा लग गए, लेकिन वो ही रहे, ना तो पुलिस को मिले, और ना ही मुझे, ना जाने कमबक ने कहाँ चुपा दिये थे, हाँ एक बार उसने अपने बेटी के पास एक नक्षा भेजा था, वो भी मेरे आदमें ने उड़ा लिया, मगर हम लोग इस नक्षे का सरफ पैर तक समझ में नी आया, विक्रम, यह ही मेरी जिन्दगी की पहली और आखरी हार थी, मेरे ख्याल से रामलाल तो अब जेल से आजाद हो चुका हो गा, नहीं, रामलाल जेल से नहीं जिन्दगी से आजाद हो गया जेल जाने के कुछी अर्से बाद रामलाल मर गया और यह तस्वीर? यह तस्वीर रामलाल की बेटी की है, सोनी, सोनी नाम है इसका यह था सब कुछ अमर, जो मेरे बापू के साथ हुआ सुनकर बुरा लगा हो, तुम मुझे दोश मत देना खेल तो सब तक्तीर का है ना? वो सब ठीक है, सुनी, लेकिन यह क्या है? मुझे रगता है यह उस जगह का नक्षा है, जहां बापूने दौलत छुपा रखी है अमर, अगर यह दौलत हमें मिल जाए, तो हम इसे पुलिस को दे देंगे, वापस भगवान के पास पहुंचा देंगे तो ठीक कहती है सुनी, मगर हमें इस दौलत का पता कैसे लगेगा? हमें तो इस नक्षे का कुछ भी बता नहीं हमें अब जब सूरज मंदर के बिलकुल पीछे आएगा उस वक्त, त्रिशूल की परचाईन जहां पड़ेगी, वही जगा होनी चाहिए झाल के चिला हुआ छोगा है हुआ हुआ है हुआ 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 हुआ! कि यफ草 चुछ स्टित। कि यव हु आपई आरीन आरीचों क्या स Kuris बड़े भाई आप से जब भी मुलागात होती थी प्यार से मन भर आता था लेकिन ये पुछना ही भूल गया कि आप धंदा क्या करते हैं अमर चोरी मेरा धंदा नहीं है पेशा नहीं है और शौक भी नहीं है चोरी मेरी जिनगी का एक ऐसा उसूल है जिसे तोड़ने की ताकत किसी भी रिष्टे में नहीं चोटा हूं इसलिए आपको नसियत नहीं दे सकता आप बड़े हैं इसलिए आपसे बगावत भी नहीं कर सकता तरखास कर सकता हूं यह मंदिर की अमानत मुझे देजिए मंदिर की अमानत चोर के हाथ में जो दौलत होती है वो उसकी अपनी कभी नहीं होती और यह भी ज़र लुटोर इंसानों के विश्वास का जिनोंने कितनी शर्दा से भगवान के चर्णों में चड़ाया होगा कौन सा भगवान किसका भगवान वह पत्थर की मुर्दी जो नसुन सकती है नब बोल सकती है कितनी राते में भूका उसके पास रोटी मांगने गया था तब तुम जैसे पत्थर को विश्वास करने वालों ने धुतकार कर मुझे भगा दिया था मांसे आज का भगवान ये है हमारी ये जरूरत से लेके आशो आराम के हर चीज आज बिकती है और वह सब इसी से खरीदी जा सकती है पुलो कितना इसा चाहिए तुम्हें 10 पर सेंट 15 बीस पर सेंट विका तो एक बार पहले भी था बड़े भाई तुम्हारे पास ही विका था मगर तब कीमत ही प्यार और आज कीमत है पैसा अगर खरीदना ही चाहते हो तो मेरी कीमत वो सब कुछ है जो तुम्हारे हाथ में है बच्पना मत करो अमर तुम शायद इसकी असल कीमत नहीं जानते तुमने शायद कभी भूक नहीं देखिये कड़कती धूप में पानी की एक बूंद के लिए कभी तरसे नहीं हो तुम इसलिए इतने कीमती चीज को उस पत्थर की मुर्ती के कदमों में रख देना चाहते हो आप जिसे बार बार पत्थर की मुर्ती कह रहे हैं वो मेरा भगवान है और जो चीज तुम मुझसे छीना चाहते हो वो मेरा भगवान है, धर्म है, इमान है, सब कुछ है यह मानत लिए बगर मैं आपको जाने नहीं दूँगा खाँगा खेर लो चारों तरफ से मिस्टर विक्रम मैं आपको सोनपूर मंदिर के जेवरात चुराने के इल्जाम में गरफतार करता हूं बाहर आईए आईए नहीं यह नहीं यह नहीं हो सकता इंस्पेक्टर सहाब यह सच नहीं है आपको जरू को गलत फ्रमी हुई है विक्रम विक्रम तुम खामोश की हो खोम बोलते क्यों नहीं सफ यह देखी कि मैडम यह कुछ Smash नहीं बोल सकते सच अपने आप बोल रहा है अनल प्रिया मुझे अफसोस है अपने बारे में जो बात में तुम्हें बताना चाहता था वो इस तरह तुम्हारे सामने आई मुझे बहुत अफसोस है चाहता तुम्हे अपने रास्ते पर लेया हूँ मगर ना तुम अपना इरादा बदल सके और ना मैं अपना अधर्श और नतीजा यह है नतीजा यह नहीं है अमर नतीजा तो तब निकलेगा मैं जेल से छूट कर बाहर आऊंगा तुमने मेरी दोस्ती देख ली अब दुश्वनी देख लेना परवर्दिगार तो ने जिन्दगे में हमको इतना खुशी दिया कि अब तो हमारा दामन भी शर्मिंदा हो गया है आज इतकी खुशी में एक खुशी और हमारा छोली में टाल दे हमारे बच्चे का मुराद पूरा कर दे उसको उसके भाई से मिला दे हमी है ही कहारी ही दमुबारख ही दमुबारख ही दम Common की Lauren आ lessons का छोड़ चोड़ चोड़ जो धानमाव। कौन है अंदर पाराओ। ओई ख़्बार आता है या पुलिसको बुलाओ। कि भगवान के लिए मुझे इनके हवाले मत किजिए वरना ये लोग मुझे जान से मार देंगे ओई क्या चुराया तुमने मैंने मैंने कुछ नहीं चुराया मैं कई दिन का भूका हूं सिर्फ रोटियां चुराई हैं देखो ब्रादर इस का फैसला तुकुला करेगा कि तु तुम को अपने खरीब खाने पर लिकर चले पेट भर कर खाना के लाएगा समझा आज कर अब कर दो अब तो कि खौँ खौँ पेट भर कर खौँ यह तुम्हें किसी से डरने का जरूरत नहीं है जितना दिन तुम चाहो उतने दिन यहां रहो ने खाल साफ आपने पेट भर खिला दिया यहीं बहुत है ओए पेट भरतर तो तुम कू रात को खिलाएगा आज हमारी यहां जशन है कल चांद देखा आज रेध बनाया आज रात पेटे का चांद देखेगा रोज रीध मनाएगा तुम कहव कहव हम तुम बश्त सबरेले पानी लेकर आता है बिल्टार पर शैना जा घंगामा नहीं तो कब करेगा कई तो इतना चोटा था आज इतना बड़ा हो गया है अरे वह आपना हूने वाला धूलण को अमें दिखाने लाना है तो क्या उसे आपने अभी तक देखा नहीं था लाहुल विला कुबट तब किसी नहीं देखा तो हम कैसे देखेगा बात बोले किसी को बोले कर तो नहीं तो हम लड़की को देखा है पिजली को क्या हुआ हाँ साहब यह लाइट को जले गई वह हम को क्या मालूम बाहर राकर देखो जली जो जो क्यों कर गया ना हरकत मिला दिया हमारा इज़त खाक में हो गया खुश कोई बात नहीं तुझ से तो हम बात में निपतेगा अरे काहे को परिसान हो तो है जब तान से इनने दीपक राग गाई के परकास कर लिया था अरे तो हम भी हमार तान सुना के फ़ौरन बत्ती बुला लेते हैं सुनो ना ना राजबत भाई ऐसा ना करना अभी तो लाइट गई है तुमने गाना शुरू किया तो लोग भी चले जाएंगे लो ठीक है अरे यह अंदेरा कैसे लगता लाइट चली गई है अच्छा हुआ क्यों मुझे सबके सामने जाते हुए शर्माती है हाँ हाँ आओ जाने जिगर आले की जान खुशाम दे है हाँ हाँ आपने आखी क्यों बंगती है बाबा आपने आखी क्यों बंगती है हुए बच्ची को नजर ना लग जाए अल्ला नजर से बचाए अज चांद हमारे घर उतर आया है हम बहुत खुश है मैं कल से बड़ा खुश हूँ और मैं भी बहुत खुश हूँ बैटी ये कोपू है शेर खान के ट्रक का पांच मठाया और ये चोटू पारवती बहिन के लड़का एई पारवती बहिन किदर है वो जरूर बावर्ची खाने में होगा एई शीला इदर आओ बैटी को अंदर ले जाओ पच्चे अगर शेर खान सारी उमर जिस्तुजू करता तो तेरे लिए से पहतर दूलों नहीं मिल सकता था हम तो बारी तुकाफ की दाद पेता हैं हाँ हा ए इसारी खुसियां देख कर कर तो हम को बनारस कि साम आजात है हाँ क्या कर रहे हमार जेर तो गाना गाने को तडबद है कुछ टूम्री कुछ गजल कुछ दाद्ड़ ठाशन भी यह हो जाओ शूरू हो जाए हो जाए हो जाए dud़ आए हो जाए Ooohhh लाय, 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 लाय हा अचलाओ शूल लगाई, चलाओ हाँ, हाँ, ठीका हाँ जवानी का सुद्दा जमाना मुझे याद आने लगा है जादू सचाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है जादू सचाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है मेरा महमान वला है मेरी जान वला हो क्या कुर्बान वला क्या मज़ा आने लगा है क्या तू सचाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है क्या चांद उत्रा जमी पे क्या रात है या इलाही हमको मिला जो वते दी सौगात है या इलाही रुख रोशन से उठा जो परदा तेरे जल्वों से मेरा दिल ये जगम गाने लगा है क्या दू सचाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है क्या दिल गुनाने है प्युनाने लगा है क्या रहती लगा है क्या जब गुनाने लगाँ भुनाटने लगा को आफ़े मारत कि यूँ अपनी मस्ती मिना के ना छेड़ बाते बना के अब शर्म कैसी तुझे मैं लाया हूँ दुलहन बना के मैं तुशर्माओं है मरी जाओं मेरा दीवाना सुनंगी कस तुम जाने लगा है जादू सचाने लगा है दिल गुल गुनाने लगा है या खुदा मैंने जो दुआ मांगी मेरी दुआ का अस्तर आज नदर आने लगा है जादू सचाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है जवानी का गुद्रा दमाना मुझे याद आने लगा है जादू सचाने लगा है दिल गुन गुनाने लगा है जिल गुन गुनाने लगा है कर दो एक भाई तुम मिल गया सुसरा, अब दूसरा कहा होगा? कि मलें क्लिटा यहाओ कोई सबस्क्राणाम ק मलें हुपा अबडीख को सबस्क्राणा चीतर चीतरो चीतरो परणाम चोटे सरकार कौन हो तुम? मुझे नहीं पहचाना चोटे सरकार मैं आपका पुराना सेवक जवानी की दिनों का आपका अनोका राजधार अनोके लाल हमारी इजादत के बगार अंदर आने की जुरॉत कैसे की तुमने? चोटे सरकार जिस सादमी ने जिन्दगी भराब की खिदमत की हो वो मर गया जिन्दा ही आपने तभी पलट का नहीं देखा मगर चोटे सरकार कृस्मत जिसका साथ देती है उसके सामने हर किसी को छुकना पड़ता है हो शायद उसी खुसमत की महरबानी से आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ छोट सरकार ये देखी यसे पहचानिए, और से देखी है ये लोग कोन है? मैं इन्हीं नहीं जानता सरला को नहीं जानते आप सरला? कौन सरला? जिसे मैं लेकर आया था और आप लेकर गए थे जिसने आकमत्या कर ली थी और जिसका बाए बात अब इतनी पुरानी हो चुकी है कि आज कोई से हकीकत नहीं मानेगा मगर छोटे सरकार हकीकत ये भी है कि ये दोनों बच्चे आजवान हो चुके हैं और इन दोनों में से एक को मैं जानता हूँ अब सिर्फ इस लड़के को ये बताने की देर है कि तुम्हारे खांदान की तबाही का कारण ठाकुर अन्बीर से नहीं लेकिन बतलाएगा कौन? वकील छोटे सरकार यहां आने से पहले मैं एक वकील से मिलकर सारे कागजाद उसके हवाले करकर और उसे ये कहके आया हूँ कि अगर दो दिन में एक बार तुझे नमिलूं तो वो सारे कागजाद पुलिस के हवाले कर देना हनो किलाल उमर में भी तुम मुझसे बड़े हो तजर्बे में मुझसे बड़े हो तुम नहीं जानते तुम्हें खो के मैंने क्या क्या खो दिया था लेकिन अब तुम मिल गया हो मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा इसी खुशी में हो जाए एक एक जाम हुज़ूर बहुत दिनों से गले से दूर रहिए ये हरामजादी चामसरा रभनाईएगा लोटे आ, लोटे आ, लोटे आ, वोचने वाले बालों आ, लोटे आ, लोटे आ, लोटे आ, ओमें क्या हुआ बाबा, आपके आखों में आशू कुछ नहीं बेटा, कुछ नहीं लेकिन बात क्या है, मुझे तो बताईए एक, एक लॉकेट था पिटे, जिसे मैं किसी तर अंदर छुपा के लिए आया था, आज तक बड़े जटन करके मैंने समाल के रखा, उस लॉकेट से मेरी बीते हुए दिनों की कुछ अच्छी, कुछ बुरी यादें वाबस्ता थी, मगर आज, आज किसी ने वो भी चुरा बताईए, किस ने चुराया वो लॉकेट अजी लगता है जिन्जीर उस्ताद के गले के लिए बनी थी, अमा जैसरे उस्ताद, हिजाने से लुकिंग फिंटैस्ती, कुर्बान जाओ, कही नजर ना लग जे उस्ताद, एक सफेड टीका लगा हिलो, अबे नजर के लिए काला की का होता है, आपके रंग पर काला दिखेगा नहीं, आई, राका, अजी, ये उंबर कैद वाले इलाके में छे महीने वाला कहां से आट अपका, इस वंडर, राका, उस गरीब बुड़े का लॉके जो तुने चुराया है, वापस कर दया, राका को चोर कहने वाला, फिर दोबारा जिंदगी में चलने लाइक नहीं रहेगा, अजी, चलने के लाइक क्या, देखने के लाइक नहीं रहेगा, अमा देखना तु क्या, सुनने के लाइक भी नहीं रहेगा, अरे सुनना क्या, खाने के लाइक नहीं रहेगा, सीधी तरह वरना तू किसी लायक नहीं रेगा मा का दूद पिया है तो उतार ले लॉकेट ले निकाल लॉकेट पिया है तो पिखा लगाने को कहा था उस्ताज ने तो उस्ताज ने तो पुरा भूँई सुभेट जास्ट कर लिया अरे उस्ताजी तो भारणनाग्रिम कर रहे हैं नहीं लगता यह पागल होता जास्ट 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 आए जया खए लुटूू। बाबा ये लो तुम्हारा लॉकेट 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 ये लो बाबा तुम कह रहे थे इसके साथ तुम्हारी यादे बंदी हैं कुछ अच्छी कुछ बूरी ऐसी क्या वाद है ये है क्या ये ये लक्षमी है बेटा ये वो शक्ति है जिससे सारी दुनिया चलती है और अगर ये नहो तो जो चीज जहां है वही रुख जाए ये लक्षमी है बेटा ये वो शक्ति है जिससे सारी दुनिया चलती है और अगर यह नहो तो जो चीज जहां है वही रुख जाए यह लक्ष्मी है बेटा यह लक्ष्मी है यहां दस्खत कर दो हर जाने वाले कैदिस हम यही कहते हैं कि अब यहां नहीं आना लेकिन जिला साथ अब मैं यहां नहीं आऊंगा कभी नहीं आऊंगा है लाए बाँ षा बाँ बाँ अब राँ businessman इंना लेखते हु लेडा लेडियborg कि मैं जा रहा हूं बाबा कि भगवान तुबारी रक्षा करें कि तुबारा यहाना पड़े ऐसा कोई काम मत करना कि नहीं करूंगा बाबा कभी नहीं करूंगा कि यहां से निकलने के बाद जब तक आपके बेटे आपको नहीं मिलते आप मेरे साथ मेरे घर में रहेंगे ज़रूर रहूंगा बेटा मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होगी कि अब तो इस इत्मिनान से यहां से निकलूंगा कि बाहर की दुनिया मेरा भी कोई घर है घर तो है बाबा मगर अभी आपके लाइक नहीं है यहां से जाकर मैं उसे आपके लाइक बनाओगा कि भाफष प्रूस। मैं कानून का मुझ्रिम था, उसकी सजा तो काटाया हूँ, तुम्हारा भी मुझे हूँ, तुम अपनी सजा सुना दो मैं तुम्हें लेने आया हूँ सच्चा ही जानते हूए भी सच्चा ही ये भी है विक्रम, मैंने प्यार किया है तुमसे, सिर्फ तुमसे विक्रम, तुम नहीं थे ऐसे लगता है जैसे हमारा दाया हाथ नहीं था, आज हम जी भर के पिएंगे नहीं लन्बी, मैंने ये सब कुछ छोड़ देने का फैसला किया है ऐसा कोई फैसला इस दोस्त से सला किये बगएर कैसे कर ले तुमने रन्बीर, जेल में एक ऐसी महान आत्मा से मुलाकात हुई जिसने जिन्दगी का रंग ही बदल दिया महान आत्मा, जेल में मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ, मैं सब कुछ छोड़ रहा हूँ, सब कुछ नहीं दोस्त, यहां लोग आते अपनी मर्जी से हैं, लेकिन जाते मेरी इजाज़त से हैं और मैं तुम्हें यहां से जाने नहीं दूँगा बहुत बड़ी भूल करोगे रन्बीर, मैंने काम बदला है, नाम नहीं मेरा नाम आज भी विक्रम है अरे तुम तो नाराज होगा यार, यह महान आत्मा है कौन, क्या नाम है इनका, हमसे नहीं मिलाओगे बहुत जल्द जेल से रहा होने वाले हैं, जब आएंगे ज़रूर मिलवाओंगा उनका नाम लालक केदारनाथ है केदारनाथ रन्बीर, वो मेरे पिताजी है तो फिर असली कातिल कौन है? यही तो पता नहीं चला आज तर जिस दिन पता चल जाएगा, इनी हातों से मैं उसका गला कोटूँगा ठीक है, मैं समझ गया विश यू अल बेस्ट, अगर मेरी मदद की जूरत पड़े, जिजक ना मत जिसकी वज़े से मेरे पिताजी ने 14 साल जेल में गुजा रहे हैं जिस दिन वो मेरे सामने आएगा रन्बीर, बदद की जरूरत मुझे नहीं उसको पड़ेगी अब क्या होगा चोटे सरकार, पहले एक थाप दो हो गए, बाप भी जिन्दा है, आपने जो कतल किया था, उसकी सजा भुगत का जल्दी, शाड़ाप पाइंदा कभी उसकतल का जिक्र किया तो मैं तो जिजान से माड़ा लूगा मैं आपका क्या बिगाड सकता हूँ तु मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता, बोल अब बोल जोटे सरकार नाम, नाम उसकाम है शेरखन नाम के ट्रॉक डावडी दुपाला है टामनी महले में शेरखन इसकी समधे बिगाड जदो भीको इसे मार-मार के तैखाने में बन कर दो पर चुटे सरकार नाम, पर चुटे सरकार नाम पर चुटे सरकार चुटे कि अज़ा का खथ लुन पीज तेरी मौत का परवाना मेरे हाथ में है dvm का विक्रम और अमर में दुश्मनी है और मैं इस दुश्मनी का फायदा उठाना चाहता हूँ मैं समज़ाना है तुम विक्रम की गाड़ी चुराओगे और उस गारी में अपने कुछाद में लेकर जामली महले जाओगे जी, और सी गारी में बैटकर आमर को गोली मारो गए एक गोली से मर जाएगा और दूसरा उसके कतल के जुर्म में फांसी भी चड़ जाएगा इज चारी में अप्याई आमर के लाएगा रसके करेश का भीक लाएगा! आमर, पुरिक भब्हाएगा! क्या हुआ ? वेकमजी से छूट गया है यह कौन से बूरी खावर है यह जसने कहा था कि बुरे हाँ उने पतफल से बदला लेगा अरे जहां बहुत बढ़ा लेने वाले औरी इका अमर भाइया का अच रेडियेटर बहुत करम लगत है अरे ओ अंर भाइया बहुत गुस्से में लगा थाओ अरे छेडू में एक मलार की तान या लगाओ ठंडक वाला पान भाड में गया तू और तेरी तान जब भी देखो बोर करता रहता मैं तो पान खाना ही बन कर दूँगा आरे ही कैसे हो सकत है आमर भाईया औरे रूठे आरे को मनाएंगे हम खिलाए के पान बना रसवाला मैं कुछ समझे नहीं बाबा देखो पीटा तुम ट्रक्ते पीछे जाकर छुप जाओ हम आमर को बोलेगा कि पीछे से सामान लेकर आओ वो सामान लेने आएगा तो तुम को देखेगा बहुत खुश होगा खुजी से फूला नहीं समाएगा तब हम उसको बोलेगा क्या पाबा अरे ये क्या क्या तुम नहीं ये क्या क्या राजपत अरे ये नो बाशा प्या हो गया चला इसको असम रेले चलते है अब होस्पिटल जाने का टाइम नहीं नहीं राजपत नहीं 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 राजपत अब हम चाहते हैं अमर भीया नहीं राजपत अब हम चाहते हैं अमर भीया नहीं राजपत अब हम चाहते हैं अमर भीया क्या तुने अमरा काना नहीं सुना नहीं तुम ठीक हो जाओ हम हम स अबड़ाइब बाइब बाइब अभास डाहिए राषबद! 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 तोने मेरे दोस्की जानली हे विगराम, अद मेरे तुझे जिंद एचारू! स्टार्ट कर दो कर दो कुछता है हम से पोच्छ हम शेर खान है अच्छा तो तुम हो शेर खान तुम्हारी मौश शेर खान एक गरीब पान वाले की जान लेकर बच नहीं सकता तू पान वाले की जान अहां और तुम को भी जहन्नम नहीं पहुचाया तो हम भी पठाद नहीं बखवास बंद करो ले जाओ इसे अरे यह लोग क्या ले जाएगा हमको तो इसका मतलब है कि हमारा भी तक जिंदा है हमार को लाएगा ले जाए इसे और अच्छी तरह सबक सिखा दो जुगों के बल पर जीता है तो यह अमारे अमर को कुछ हो गया तो हम तुम को जिन्दा नहीं छोड़ेगा तो अमर जिन्दा है और आज विक्रम का बाप भी जेल से रहा हो क्या रहाएगा माप कीजिगा आप ही लाला के दानाज जी है नमस्ते हमें विक्रम साहब ने आपको लेने के लिए भीजा है एकीज़ करें एड समने किज़े रादर ने हमारे पटी चुरें जीम रहा है विक्रम के विक्रम ने एतीम भीज़े लुम एकल रहा हमारे रादर का जीम एकला का जीम का अजिए कुम झादिए किड़े गोउड़े आध कि तुम आज फिर यहां जला मैं अपनी मर्जी से यहां जबरदस्त नहीं लगाय। लेकिन क्यों कम में लाला केदारनाद को लेने आया हूँ आज वह ben will तो भी यहां से चले गए चले गए लेकिए वो जाने से पहले तुम्हारा पता यहां से ले गए अच्छा अच्छा थैंक यू चेलिल साथ प्रीया प्रीया अच्छा प्रीया विक्रम यह चपल जंजीर और इन कपड़ों को पैचाना तुम्हें यह सब तुम्हारे बाप के हैं तुम्हे मेरे दोस्त राजपत को माड़ा डला तुम्हारे बाप को खत्म कर दिया यह सब तो पूरा होगा है रही मेरी तुम्हारी बात तुम्हें प्रीया को अपने साथ लेकर जा रहा हूं ताके तुम्हाओ खड़क की वेरिस पे मैं तुम्हारे इंतजार करूंगा अम्र अमर अल्या तुम खान साब मुल पर तरस मत खाये मैं गुनावगार हूँ लेकिन उससे भी बड़ा गुनावगार है रनवीर उससे इन बच्चों को बचा लीजिये अपर अविक्रम दोनों भाई भाई है उनकी बेहन की मौत का कारण भी ये कमी तमीना है कि अधार उनकी बेहन का ये ख़त और ये ये तस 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 भी आए उस पठान को सही वक्त पर ठिकाने लगा देना विक्रम तो अब तक कौरेज में पहुंच चुका होगा अमर का क्या हुआ अमर को भी ख़ब पहुचा दी है कि पांवाले पर गोली चलाने वाला विक्र अधार शुक्त खूब इसे कहते हैं अपनी तक्दीर कुद लेखना मैं अपनी शिकारगा पर हूँ मुझे ख़बर देदें आच परवर्दिगार अलमुदद बाबा, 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 ओई तो में दर शैतान के घर में क्यों आया, अभी कुछ बताने का वक्त नहीं है बाबा, जल्दी जलिए, नहीं तो आमार और विक्रम एक दूसरे को मार डालेंगे, कहा है वो दोनों, मैं जानती हूँ, खड़क की क्वेरी, मैंने नीचे उन गुन बाबा, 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 अभी तो है ना? अमार! अगर मा का दूद बिया है, तो सामना हूँ! अमारी दूष्मनी कफेस्ला, सेफ मोचा यामर, साम्याँ! ःष्मनी कफेस्टbereich हुआ हुआ हुआ! पुआ हुआ हुआ को… भाओर! बाबा, डग भी तो आग लेगी है आग? अब तो एक ही रास्ता रहा किया तुम टैक से कुछाओ पर पुलिस को लेकर फारण महा पहुचाओ नहीं बाबा, मैं आपको इसारत को छोड़ कर कैसे जा सकती हूँ ओई तुम हमारा फिकर नहीं करो ये फर्माबर्दारी ज़ताने करें बेटी अमल का वक्त है दोनों भाईयों में से किसी को कुछ हो गया तो हम आला मिया को क्या मूद दिखाए जाओ बेटी, खुदा के बास्ते जाओ जाओ, जाओ, जाओ बेटी जाओ, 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 जाओ अमेर रुख जाओ बाबाँ रुख जाओ विकरम ये तुम्हारा छोड़ा भाई है खुदा के वास्ते छोड़ दो इसे वो अगर जान लेना है तो हमारा ले रुख हजा मुटे तेक बाहर मैं तुझे छोड़िया ता आजो इसे छोड़िया जिए तुम दोनों का भजबवन का तस्वीर है ये तुम है ये तुम है ये तुहारा छूटा बाई बंदे जिन हातों से तुझे पालने का सपना देखा था बंदे यहातों से मैंने तुषिमारा बंदे . . . . . . . . या गुर्दा है विक्रम, भूश में आओ खालान सहाब इसे कई भूश में आजाए पुन्ने आमर, अच्छे, ये देख, विक्रम तेरा बड़ा भाई है ये देख अपने बच्पन का तस्वीर, तिक पुन्ने ये देख, ये ये तुम्हारा मरूम भेन का लिखा हुआ आखरी हच्छ, इसमें उसने साफ साफ लिखा है के रन्बीर ने उसका इसस लूटा था और मच्टे वकट हमको मुनीम ने बताया है कि तुम्हारे पिताजी को जिस कट्व के सजा हुआ था वो कट्व उसने ही किया था, हाँ रन्बीर बाबा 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 खांसार ये आपने क्या किया बाबा बच्चे तुझे एक दिद कहा था ना तुम दोनों भायों का मिलाते के बिना ये आख बन नहीं होगा तेरे यहां अंधेर नहीं है लेकिन बहुत देर कर देते हो कभी कभी बाबा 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 थार तो थार झालो के मिजद। में है कर दयू पाजब है अजाजार के ऋयुा, फोनाजार में क passengerとか जाजार के जारी घूज़ एएा न मैं युल सन्हीं कर वे दियुआ आपनी में है कर दो ढम हो किया क zitten राहर pom प्रवार प्रवा कर्यों है आप नहीं जानते बाबा इसके गुनाहों की कहानी इतनी लंबी और भैनक हो गई है कि इसको खतम करेना ही अच्छा है यही भूल मैंने भी की थी एक बार मैंने भी कानून को अपने हाथ में लिया था यह सच नहीं है बाबा वो भी इस कमीने की एक चाल थी सरला की मौत का कारण भी यही था और इसी ने दिन देयल को मारा था आपने तो सिर्फ दिन देयल की लाश पर गुली चलाई थी अगर तुम तुम यह सब कैसे जानते हूं इसलिए बाबा क्योंकि आपकी कहानी मेरी कहानी है मैं मैं विक्रमओ बाबा आपका बेटर रच्वर कर यहि widen बना? बबाव बना? अजब रजब रवाई बबाव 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 या खुदा मैंने जो दुआ मामी मेरी दुआ का सर आज नजर आने लगा है जादू सा छाने लगा है जादू सा छाने लगा है